हेलो डियर फैंस कैसे हुआ आप सुब आप सब कसा अगत करता हूँ मेरो युट्यूब चैनल सुन्दर संसार में आज मैं आपको बताने वाला हूँ मोग्रा बेल के बारे में अपने मोगरा प्लान तो बहुत ही देखा होगा मगर बहुत ही कम ऐसे लोग होगे जो मोगरा बेल के बारे में जानते है या फिर देखी है तो आज देख लिजे मोगरा बेल और उसके फ्लावर भी देख लिजे इनकी खुश्बू मोगरा प्लावर के जहसे ही है खुश्बू में कोई अंतर नहीं है मगर अंतर है वो फ्लावर में और इसके हैट में है एक कम से कम मैं मानो तो 10 फिट तक चली गई है उपर छोटी ही स्टेंप है इस सैट भी बहुत सारी चले गई है तो आप सोच रहे होगे कि इसमें इतनी सारी कलिया क्यों आई है तो उसका करण एक ही है जो पोधे को चाहिए वो मैंने उसे दिया तो आपका प्रश्ण ही होगा कि पोधे को क्या चाहिए पोधे को बस तीन चीज़े ही चाहिए नैट्रोजन पोटेश्यम और फॉस्फरस यह तीनों ही हमें कुद्रती तरीके से देनी है ना ही कुद्रिम तरीके से एन पी के डाल कर वो भी इस गर्मी की सेजिन में तो एन पी के कभी मत डाल लिए गया वरना आपका प्लान तो पूरा डैड ही हो जाएगा मेरा अनुबह वे आपसे तो इसमें आप वर्मी कंपोस्ट डाल सकते हैं और कंपोस्ट भी दा सकते हैं यह दोनों या फिर कॉस्स आएगया पके तो मेरा यह द्यन है कि आप मेरा वीडियो देख लेजिए तो आपने यह सूच लिए कि इसका प्रोगरिस इतना कैसे हुआ है और क्यूँ हुआ है? वो बात तो आप समझ में आ गई है उपनाने बात करता हूँ आप इसे कर सकते हैं और एर लेरिंग से भी ग्रो कर सकते है मगर मॉन्सुन के सीजन में ही यह करना है समर के सीजन में नहीं करना है अगर समर के सीजन में किया तो ग्रो होगा नहीं क्योंकि मौनसन का पानी है वो पोदो के लिए वर्दान के सुरूप है जितना ही चाहे क्यों न गिर जाए मगर कभी भी लिफ बर्ण नहीं होता कभी भी ब्राउन लिफ नहीं होती है पुरा दीन चाहे क्यों न पानी इस पर पढ़ जाया मगर कुछ होता नहीं मगर हमने समर में थोड़ा से सदे पानी डाल दिया तो समझ लिए ये पूधे को बुरा लग दे और वो लिफ बरना ब्रांग लिफ होने लगते हैं और ये देख लिए जिए मेरे रोज का प्लांट लोगों को फ्लावर उपर लगता है मेरे रोज में नीचे लग रहा है क्या गुलाब है और ये जो प्लांट है मोगरी का प्लांट इकली है वो देख लेज़े दोनों में साइज और पैटन में फरक है तो मैं बात कर रहा था कटिंग की तो कटिंग से भी अभी से ग्रोव कर सकते है और एर लेरिंग से भी ग्रोव कर सकते है एर लेरिंग कब करनी है तो वो मॉन्सुन में ही करनी है किसी की पोदे भी आपके air layering कर सकते है air layering से आपकी cutting 100% success हो जाएगी अब motion का season आएगा तब मैं आपको air layering करना सिखाऊँगा सभी पोदों कि मैं air layering करने वाला हूँ एक बार मैंना air layering की थी मुझे 100% उसमें सफलता मिले cutting में भी मिझे सफलता मिलती है cutting भी मेरे कभी fail नहीं होती है मगर आप beginner होगे अपने कभी ऐसा काम नहीं किया है इसलिए मैं आपको air layering करना सिखा रहा हूँ आप देखें यह एक टेहनी है एक टेहनी में से टेहनी निकलते जाती है और दो दो तिन तिन फूल इसमें खेल रहा है इसकी सुगंद भी मोगरे की तरह ही बहुत खुश बुदार है वह भी सुबह में निकलता हूँ मेरे आंगन में तो इतनी खुश बुद क्या आती है कि पुछो मत ऐसा लगता है कि पूरा आंगन है वह महग गया है तो हम अपने घर में ऐसा पुदा रखना ही चाहिए अगर आपको यह वेरा वीडियो पुसंद आया हो तो ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक और शेर कीजिए थेंक्यू सो मच डियर फ्रेंज